Hello friends, welcome to learn with me. My name is Param. I hope you all are doing great. So guys, आज की वीडियो में हम future continuous tense active voice के बारे में डिस्कस करेंगे कि future continuous tense होता क्या है, इसकी पहचान क्या है, रूल क्या है और कैसे उस रूल को हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। विद एग्जांपल्स हम लर्न करेंगे। I hope this video will be useful to you. So without wasting time let's get started. सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि future continuous active voice की पहचान क्या होती है। सो गाइस, एक्टिव वॉइस के बारे में तो हम पहले भी बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं बहुत सारी वीडियोस में कि जहाँ पे आपका सब्जेक्ट एक्शन को डायरेक्टली परफॉर्म करता है, बातों को हम घुमा फिरा के नहीं कहते, या तो फिर जिन सेंटेंसेस में बाय नहीं लगा होता सब्जेक्ट के साथ, वो जो सेंटेंसेस होते हैं एक्टिव वॉइस होते हैं। सो future continuous की पहचान क्या होती है? जो आपके सेंटेंसेस रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे से ख़त्म होंगे, मीन्स एंड में सेंटेंसेस के रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे लगा होगा, वो जो सेंटेंसेस होंगे future continuous sentences होंगे। चलो कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, वह किताब पढ़ रहा होगा। रहा होगा से ख़त्म हो रहा है, future continuous है। वह खाना बना रही होगी, रही होगी से ख़त्म हो रहा है, future continuous है। वे संगीत सुन रहे होंगे, हम उस प्रतियोगिता में भाग ले रहे होंगे। तो ये सेंटेंसेस हैं वो future continuous sentences हैं, क्योंकि यहाँ पे रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे से ख़त्म हो रहा है। एंड में सेंटेंसेस के रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे लगा हुआ है, तो ये सेंटेंसेस future continuous sentences हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करेंगे affirmative पॉजिटिव, जिसे हम हाँ वाचक भी कहते हैं। रूल क्या है? Subject plus will shall plus be, first form of verb, verb के साथ I N G, object and extra part. Extra part means जिसे हम एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी कहते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट लगाएंगे, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग विल शैल यूज़ करेंगे, आई और वी के साथ शैल, अदरवाइज विल। बट आजकल मॉडर्न इंग्लिश में ऑरली हम आई और वी के साथ विल भी यूज़ करते हैं, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज आई और वी के साथ शैल और बाकी सब सब्जेक्ट के साथ विल। फिर बी लगाएंगे, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगाएंगे, वर्ब के साथ आई एन जी, फिर ऑब्जेक्ट, फिर एक्स्ट्रा पार्ट। चलो एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल है, वह किताब पढ़ रहा होगा। सो, रहा होगा मीन्स future continuous है, काम चल रहा होगा, कंटिन्यू होगा फ्यूचर में। अब क्या पढ़ रहा होगा? किताब पढ़ रहा होगा। किताब ऑब्जेक्ट है, पढ़ना यहाँ पे वर्ब है। कौन पढ़ रहा होगा? वह है, तो ये सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे रहा होगा से ख़त्म हो रहा है, future continuous है, लेकिन यहाँ पे बाय नहीं लगा हुआ सेंटेंस में, सब्जेक्ट है और डायरेक्ट एक्शन परफॉर्म हो रहा है वह के द्वारा, सब्जेक्ट के द्वारा, तो ये एक्टिव वॉइस है। तो कैसे बनाएंगे? सबसे पहले लगाएंगे सब्जेक्ट वह means he, then helping verb will be, पढ़ने की रीड, रीड के साथ I N G reading, object book किताब, वह किताब पढ़ रहा होगा, he will be reading a book. तो इस तरह से आप फिगर आउट करके इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू रूल।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वह खाना बना रही होगी। रही होगी फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है। क्या बना रही होगी? खाना बना रही होगी। खाना ऑब्जेक्ट है। कौन बना रही होगी? वह है, तो ये सब्जेक्ट है। अब रही होगी फ्यूचर कॉन्टिन्यूस, बनाना यहाँ पे वर्ब है, खाना ऑब्जेक्ट है, वह सब्जेक्ट है। तो किस तरह से बनाएंगे? She will be making food. She हमने सब्जेक्ट लगाया, रही होगी मीन्स फीमेल है तो शी हमने लगाया, शी के साथ will, then be, will be, make banana, I N G making, food object. क्या बना रही होगी? खाना, तो ये ऑब्जेक्ट है। She will be making food, आप यहाँ पे कुकिंग भी लगा सकते हो, she will be cooking food. तो दोनों तरीके से आप बना सकते हो। नेक्स्ट है, वे संगीत सुन रहे होंगे। They will be listening to music. They will be listening to music. हम उस प्रतियोगिता में भाग ले रहे होंगे। We shall be participating in that competition. We will be participating in that competition. So next है गाइस नेगेटिव, जहाँ पे रिस्ट्रिक्शन होती है, नहीं लगा होता है सेंटेंसेस में। रूल क्या है? Subject plus will shall plus not be, first form of verb I N G, object and extra part. So यहाँ पे सेम ही है जो रूल है, लेकिन विल शैल हेल्पिंग वर्ब के बाद हम नॉट लगा देंगे। Subject plus will shall not be, first form of verb I N G, object and extra part. Example है, राहुल लाइब्रेरी नहीं जा रहा होगा। Rahul will not be going to library. Rahul will not be going to library. मेरा भाई अखबार नहीं पढ़ रहा होगा। My brother will not be reading the newspaper. My brother will not be reading the newspaper. वह संगीत नहीं सुन रहा होगा। He will not be listening to music. He will not be listening to music. Next है गाइस interrogative, जिसे interrogative भी कहते हैं, क्वेश्चन वाचक अगर हम हिंदी में बात करें तो रूल क्या है? W H O family word will shall subject plus be first form of verb I N G object and extra part. सबसे पहले हम डब्ल्यू एच ओ फैमिली का वर्ड यूज़ करेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। सो हमने पहले भी डिस्कस किया है कि कहाँ पे W H O family word use होता है और कहाँ पे नहीं होता। जो आपके सेंटेंसेस डायरेक्ट क्या से स्टार्ट होते हैं वहाँ पे W H O family word use नहीं करते, वहाँ पे डायरेक्ट हम विल शैल से स्टार्ट करेंगे आपका क्वेश्चन सेंटेंस। और जहाँ पे कब कहाँ कैसे इन बिटवीन ऑफ सेंटेंस होता है वहाँ पे डब्ल्यू एच ओ फैमिली का वर्ड लगाते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, और साथ में विल शैल में से हेल्पिंग वर्ब एक तो लगाएंगे ही लगाएंगे, देन सब्जेक्ट लगाएंगे, be first form of verb I N G object and extra part. चलो कुछ एग्जाम्पल्स के साथ और क्लियर करते हैं।
फर्स्ट एग्जाम्पल है, क्या इस समय प्रधानमंत्री संसद में भाषण दे रहे होंगे? रहे होंगे future continuous है। क्या से स्टार्ट हो रहा है? तो यहाँ पे हम W H O family word use नहीं करेंगे, डायरेक्ट विल शैल लगाएंगे अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। आई और वी के साथ शैल, अदरवाइज विल यूज करेंगे। नेक्स्ट टाइप है, वह वहाँ इस समय क्या कर रहा होगा? रहा होगा future continuous है। अब क्या कर रहा होगा, इन बिटवीन ऑफ सेंटेंस है क्या, तो यहाँ पे हम W H O family word लगाएंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्या लगा है तो क्या की इंग्लिश होती है व्हाट, तो व्हाट लगाएंगे, फिर विल शैल में से हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। अगर क्यों होता तो वाई लगाते, वाई के साथ will shall according to subject. तो दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, एक जो क्या से स्टार्ट होते हैं, एक जो कब कहाँ कैसे इन बिटवीन ऑफ सेंटेंस होता है। तो इस तरह से हम वहाँ पे W H O family word use करते हैं जहाँ पे इन बिटवीन ऑफ सेंटेंस होता है, और जहाँ पे क्या से स्टार्ट होता है डायरेक्ट विल शैल से स्टार्ट करते हैं। चलो एक एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। एग्जाम्पल है गाइस, क्या इस समय प्रधानमंत्री संसद में भाषण दे रहे होंगे? रहे होंगे future continuous है। देना यहाँ पे एक्शन है, वर्ब है। कौन दे रहे होंगे? प्रधानमंत्री, ये सब्जेक्ट है। क्या दे रहे होंगे? भाषण, ये ऑब्जेक्ट है। इस समय एक्स्ट्रा पार्ट है और संसद में ये भी एक्स्ट्रा पार्ट है। तो कैसे बनाएंगे? क्या से स्टार्ट हो रहा है, डब्ल्यू एच ओ फैमिली का वर्ड तो यूज करेंगे नहीं, विल शैल यूज करेंगे। तो प्रधानमंत्री आई और वी के साथ शैल लगाते हैं, तो यहाँ पे प्रधानमंत्री है, प्राइम मिनिस्टर है, तो विल लगाएंगे। Will the prime minister be giving a speech in the parliament at this time? At this time means इस समय। Will the prime minister be giving a speech in parliament at this time? तो इस तरह से हम उसे इम्प्लीमेंट करेंगे। नेक्स्ट है, वह इस समय वहाँ क्या कर रहा होगा? रहा होगा future continuous है। करना यहाँ पे वर्ब है, कौन कर रहा होगा? वह, तो ये सब्जेक्ट है। इस समय वहाँ एक्स्ट्रा पार्ट है। क्या कर रहा होगा, किसे कर रहा होगा, किसको कर रहा होगा, कोई आंसर नहीं आ रहा तो मीन्स ऑब्जेक्ट अवेलेबल नहीं है। तो कैसे बनाएंगे? यहाँ पे क्या से स्टार्ट नहीं हो रहा जो हमारा क्वेश्चन सेंटेंस है, क्या इन बिटवीन ऑफ सेंटेंस है, तो यहाँ पे हम W H O family word use करेंगे। क्या की इंग्लिश होती है व्हाट, तो हमने व्हाट यूज किया। फिर ही के साथ हम विल लगाएंगे क्योंकि आई और वी के साथ शैल लगाते हैं, अदरवाइज विल यूज करते हैं। सो व्हाट विल, देन हम सब्जेक्ट लगाएंगे ही, वी, करने की इंग्लिश होती है डू, डू के साथ I N G doing, there right now, तो ये क्या है extra part. What will he be doing there right now, what will he be doing there right now. तो इस तरह से आप इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, क्या राहुल लाइब्रेरी जा रहा होगा? क्या से स्टार्ट हो रहा है, तो W H O family word use नहीं करेंगे। Will Rahul be going to the library? Will Rahul be going to the library?
वह आपकी किताब क्यों पढ़ रही होगी? तो क्यों इन बिटवीन ऑफ सेंटेंस है, तो यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ फैमिली वर्ड हमने यूज किया क्योंकि इंग्लिश होती है why. Why will she be reading your book? Why will she be reading your book? Next है, क्या वे इस खेल के मैदान में फुटबॉल खेल रहे होंगे? क्या से स्टार्ट हो रहा है, तो W H O family word use नहीं करेंगे। Will they be playing football in this playground? Will they be playing football in this playground?